EduSeeker चैनल में आप सभी का स्वागत है। कुछ दो डिकेड से Savarkar सबसे कंट्रोवर्शियल फिगर बन चुके हैं। देश की राजनीति ने Savarkar के कई रूप लोगों को दिखाए हैं और इसीलिए आज हम दो तरह के Savarkar को जानने लगे हैं। एक Savarkar वो है जिनको कुछ लोग रेवोल्यूशनरी मानते हैं, एक फ्रीडम फाइटर के रूप में देखते हैं, एक समाज सुधार और अच्छे तर्कवादी मानते हैं। और दूसरे Savarkar वो है जिनके बारे में लोग कहते हैं कि Savarkar एक ब्रिटिश स्टूज थे, यानी अंग्रेजों की कठपुतली, क्योंकि Savarkar ने ब्रिटिशर को मर्सी पिटीशन लिखे थे। Savarkar वो है जो देश की फ्रीडम स्ट्रगल के विरोध में खड़े दिखाई देते हैं। ये लोग ये मानते हैं कि Savarkar ने फ्रीडम स्ट्रगल में बड़ी कंट्रीब्यूशन नहीं दी। इन लोगों के लिए ये Savarkar वो है जिन्होंने अपनी राजनीतिक फ़ायदे के लिए मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था। ये Savarkar वो है उनके लिए जो गांधी के कातिलों की लिस्ट में शामिल है। तो असली Savarkar कौन थे? असली Savarkar को हम तभी समझ पाएंगे जब हम ये जान लेंगे कि अगर हम किसी व्यक्ति की वास्तविकता को जानना चाहते हैं तो उस व्यक्ति की शख्सियत उसके हालातों और परिस्थितियों से तोड़कर नहीं समझी जा सकती। तो Savarkar की ज़िंदगी और उसके हालातों को समझने के लिए हम उनकी लाइफ को मुख्य रूप से तीन हिस्सों में समझेंगे। सबसे पहले उनके जीवन का रेवोल्यूशनरी फेज पढ़ेंगे, फिर हम उनकी कन्विक्शन ईयर्स को समझेंगे जब वो जेल में थे, ब्रिटिशर की देखरेख में थे, और फिर हम उनके जीवन को एज ए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट समझेंगे। इस वीडियो में हम Savarkar के रेवोल्यूशनरी फेज को समझेंगे और Savarkar के रेवोल्यूशनरी फेज को समझने के लिए जो सोर्सेज इस वीडियो में यूज़ किए गए हैं, सबसे पहले नाम आता है जो Savarkar पर लिखी गई सबसे पहली ऑटोबायोग्राफी चित्रगुप्त के द्वारा, जिसे लाइफ ऑफ बैरिस्टर Savarkar के टाइटल के अंडर पब्लिश किया गया था और अब इसके लेटेस्ट एडिशन में इसे लाइफ ऑफ वीर Savarkar कर दिया गया है। तो इस बुक को लेकर भी कंट्रोवर्सी है कि चित्रगुप्त कौन थे। कुछ लोग मानते हैं कि Savarkar ही चित्रगुप्त थे। उस सारी कंट्रोवर्सी को मैंने अलग से इस वीडियो के लास्ट में कवर किया है। सेकंड बुक जो Savarkar पर लिखी गई है वो धनंजय कीर के द्वारा लिखी गई है, जिन्होंने सुभाष चंद्र बोस, अंबेडकर जैसे व्यक्तियों पर भी लिखा है और इसके लिए उन्हें पद्म भूषण अवार्ड भी मिला था। और इसके बाद जो थर्ड सोर्स है वो है विक्रम संपत के द्वारा लिखी गई book Savarkar echoes from a forgotten past. ये अभी वॉल्यूम फर्स्ट इनका पब्लिश हुआ है 2019 में, वॉल्यूम सेकंड अभी पब्लिश होने वाली है। वॉल्यूम वन में ये 1883 से लेकर 1924 तक की Savarkar की लाइफ को स्टडी करते हैं, क्योंकि Savarkar के जितने भी बायोग्राफर हैं उन पे एक क्रिटिसिज्म किया जाता है कि वो सिंपैथेटिक होकर लिखते हैं, Savarkar के लिए हमदर्दी रखकर लिखते हैं। तो इस चीज़ को न्यूट्रलाइज करने के लिए मैंने एक जर्नलिस्ट की बुक भी उठाई है जो the RSS icons of the Indian right Nilanjan Mukhopadhyay ने लिखी है, जिसमें वो Savarkar को क्रिटिकल व्यू पॉइंट से लिख रहे हैं। इन ऑटोबायोग्राफीज़ के अलावा दो रिसर्च पेपर भी मुख्य रूप से देखे गए हैं। एक रिसर्च पेपर जो पोस्ट कॉलोनियल स्टडीज़ में विनायक चतुर्वेदी के द्वारा पब्लिश हुआ है, जिसका टाइटल है a revolutionary biography the case of V D Savarkar. और सेकंड रिसर्च पेपर है जो सोशल हिस्ट्री जर्नल में जानकी बाखले ने पब्लिश किया है, जिसमें वो Savarkar के रेवोल्यूशनरी फेस को देखते हैं, जिसमें वो ये बताते हैं कि Savarkar पर किस तरह से सेडिशन चार्जेस लगाए गए थे और Savarkar पर किस तरह की सर्वेलियंस थी अंग्रेज़ों की उस टाइम पर। इसके साथ ही पुराने जो न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर के आर्काइवल सोर्सेज, उस टाइम पर इंटरनेशनल न्यूज़ जो पब्लिश होती थी Savarkar पर, उसकी क्लिपिंग भी, उसके न्यूज़ भी मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किए हैं। तो चलिए समझते हैं Savarkar की लाइफ को डिटेल में। Savarkar 1883 में महाराष्ट्र के नासिक ज़िले में जन्म लेते हैं और ये पैदा होते हैं चितपावन ब्राह्मण की फैमिली में। Savarkar की सोशल बैकग्राउंड समझने के लिए हमें पहले समझना होगा कि चितपावन ब्राह्मण्स कौन थे। 1680 में शिवाजी महाराज की डेथ के बाद पेशवास जो हैं वो रियल अथॉरिटी बनती हैं शिवाजी महाराज के साम्राज्य के। शिवाजी महाराज के जो भी सक्सेसर थे उनके प्राइम मिनिस्टर पेशवास होते थे। और ये पेशवा कौन थे? ये पेशवा ही चितपावन ब्राह्मण्स थे। चितपावन ब्राह्मण्स जो भी एडमिनिस्ट्रेशन थी उस टाइम पर, वहाँ के सारे डिपार्टमेंट्स में यही मेजॉरिटी में थे। और ये टाइम एक ऐसा टाइम माना जाता है जो चितपावन हिस्ट्री की गोल्डन इरा मानी जाती है। 1818 में ब्रिटिश इस अंपायर को डिफीट करते हैं और कॉन्कर कर लेते हैं। और चितपावन ब्राह्मण्स में इस साम्राज्य को खोने का कहीं ना कहीं एक निराशा थी, संतोष था। Savarkar इसी अंपायर की स्टोरीज के साथ बड़े होते हैं। अब हम बात करते हैं Savarkar की फैमिली की। Savarkar के फादर दामोदरपंत Savarkar एक धार्मिक व्यक्ति थे, पोइट भी थे और तिलक के एक एडमायरर थे। दामोदरपंत Savarkar राधाबाई से शादी करते हैं। राधाबाई खुद ब्राह्मण स्कॉलर की सुपुत्री होती है और ये कपल चार बच्चों को जन्म देते हैं, तीन लड़के और एक लड़की को। इन चार बच्चों में सबसे पहले नाम आता है गणेश Savarkar का, जिन्हें बाबा राव के नाम से जाना जाता है। फिर दूसरा नाम आता है विनायक दामोदर Savarkar का, तीसरा नाम आता है उनकी बहन मैनाबाई का नाम, और चौथा नाम आता है नारायण Savarkar का, जो सबसे छोटे थे। Savarkar के पिता दामोदरपंत अपने बच्चों को महाभारत और रामायण की स्टोरी सुनाते थे। वो इसके साथ ही प्रताप, शिवाजी, पेशवा जैसे नायकों के गाथाएं भी सुनाते थे। धनंजय कीर का कहना है कि ये सारी हिस्टोरिकल एपिसोड और जितनी भी मिथोलॉजिकल स्टोरीज़ है, ये कहीं ना कहीं विनायक दामोदर Savarkar के मेंटल डेवलपमेंट का हिस्सा बनते हैं, यानी उनके बौद्धिक का विकास करने में ये गाथाएं, ये स्टोरीज़ बहुत सहायता करती है।
अगर Savarkar की अर्ली एजुकेशन की बात करें तो Savarkar छः साल की उम्र में पढ़ाई शुरू करते हैं लोकल गवर्नमेंट स्कूल में। वो अपनी प्राइमरी एजुकेशन विलेज स्कूल में ख़त्म करते हैं और हाई एजुकेशन के लिए अपने बड़े भाई बाबा राव यानी गणेश Savarkar के साथ नासिक चले जाते हैं। Savarkar को बचपन में ही न्यूज़पेपर और बुक्स पढ़ने के काफ़ी शौकीन थे और वो ख़ास करके इंग्लिश लैंग्वेज को सीखने में काफ़ी इंटरेस्ट शो करते थे अपने बचपन में ही, क्योंकि उनके घर में काफ़ी बुक्स रखी थी इंग्लिश लैंग्वेज की और वो उसे पढ़ना चाहते थे, उसको समझना चाहते थे। 1892 में Savarkar अपने मदर राधाबाई को खो बैठते हैं, जिनकी डेथ हो जाती है कॉलरा से। 1893 में हिंदू मुस्लिम राइट्स आजमगढ़ में शुरू होते हैं, जो बढ़कर बॉम्बे तक भी जाते हैं। निरंजन मुखोपाध्याय लिखते हैं कि इन दिनों में जब दंगे हो रहे थे तो कम्युनिकेशन के सोर्सेज बहुत लिमिटेड थे, यानी हार्डली एग्जिस्ट करते थे। तो दंगों को लेकर कई सारी कहानियाँ जो थी वो फैल रही थी, सर्कुलेट हो रही थी। और नासिक के छोटे से गांव में जहाँ पर Savarkar रह रहे थे, उन्हें भी ये कहानियाँ सुनने को मिल रही थी। और इन कहानियों में जो हिंदू कम्युनिटी के साथ अन्याय हो रहा था, उन कहानियों में Savarkar ने विश्वास करना शुरू कर दिया था। एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट जो हर ऑटोबायोग्राफी में Savarkar के कोट किया जाता है, बताया जाता है, वो है Savarkar जब अपने कुछ स्कूल के साथियों के साथ मस्जिद पर अटैक करते हैं। इस इवेंट को हम डिटेल में समझेंगे अब। धनंजय कीर लिखते हैं कि Savarkar इन दंगों के बाद अपने कुछ स्कूल के साथियों के साथ उनके गांव में जो मस्जिद है वहां पर अटैक करने के लिए निकल जाते हैं। विक्रम संपत इस बात को अपनी बायोग्राफी में क्लियर करते हैं कि वो जो मॉस्क में, जो मस्जिद में अटैक करते हैं, वो मस्जिद काफ़ी सालों से बंद पड़ी हुई थी और Savarkar के साथी उस बंद पड़ी मस्जिद पर अटैक करते हैं, उसको तोड़ते हैं और वहाँ से जल्दी भाग निकलते हैं। चित्रगुप्त लिखते हैं, जो Savarkar के सबसे पहले ऑटोबायोग्राफर माने जाते हैं, वो अपने शब्दों में लिखते हैं कि अगले हफ्ते कुछ मुस्लिम लड़के हिंदू सेना को चैलेंज करते हैं। अब हम ये समझेंगे कि इस इवेंट्स को अलग-अलग बायोग्राफर ने अपने पर्सपेक्टिव से, यानी अपने नज़रिए से किस तरह से देखा। तो चित्रगुप्त ने इस इवेंट्स को ये देखा कि Savarkar ने अपने बचपन में जो लेसन इससे सीखे वो कम नहीं थे। ये इवेंट आपको लगे कि बचपने में किया गया हो, कुछ अपने स्कूल के साथी जो 14 साल से ऊपर कोई भी बड़ी उम्र का नहीं था मस्जिद को तोड़ने जाते हैं, ये आपको चाइल्डिश इन नेचर ज़रूर लगे, लेकिन Savarkar ने इस इवेंट से कुछ लेसन सीखे हैं। Savarkar ने ये सीखा था कि जब मुस्लिम उन पर अटैक करने आए और Savarkar अपने ग्रुप्स के साथ उनको अटैक करना चाहते थे, उनके साथ लड़ना चाहते थे, और बहुत से हिंदू बच्चे ऐसे थे जो पिछले दरवाजे से भाग निकले, तो कुछ बच्चों ने ये एक्सक्यूज़ बनाए कि उनकी मदर जो है उनको बुला रही है, इसलिए वो वहाँ से भाग निकलते हैं। अगर हम विक्रम संपत की नज़रों से देखें तो वो लिखते हैं, Savarkar ने इस इवेंट से, इस घटना से ये सीखा कि हिंदू बॉयज़ जो हैं वो कितने पुअरली ऑर्गेनाइज्ड थे और उनमें कितनी कमिटमेंट की कमी थी। आगे चल के संपत लिखते हैं कि ये हिंदूज जो बच्चे थे वो डिवाइडेड थे कास्ट लाइंस पर लेकर भी, और Savarkar को कहीं ना कहीं ये भी समझ आई कि हिंदू कम्युनिटी जो है जात को लेकर डिवाइडेड है, और ये स्थिति संपत लिखते हैं उन्हें दोहरा लाचार बनाते थे हमलों से। इसके बाद Savarkar ने मॉक वार गेम्स शुरू की, यानी नकली खेल खेलने शुरू किए, अटैक करने के, वार करने के, युद्ध करने के। अपने ग्रुप्स को उन्होंने ये सारी चीज़ें सिखानी शुरू की। इस खेल खेल में बच्चों को दो ग्रुप में बांटा जाता था। एक बच्चे वो जो हिंदू बनते थे और दूसरे बच्चे वो जहाँ तो मुस्लिम बनते थे या फिर अंग्रेज बनते थे। और इस खेल में ये चीज़ इंश्योर की जाती थी कि हमेशा हिंदू लड़के ही जीते और मुस्लिम जो ब्रिटिश का रोल प्ले कर रहे हैं वो इस खेल में ज़रूर हारे। इन सारे इवेंट को मुखोपाध्याय अपनी बुक में कंक्लूड करते हैं, बड़ा क्रिटिकली कंक्लूड करते हैं। वो कहते हैं कि Savarkar का ये चाइल्डहुड ऑब्सेशन कि हिंदू कम्युनिटी को मिलिटराइज करना और मुस्लिम्स को अपने आप में एक एनिमी समझना, अपना एक दुश्मन समझना, ये प्रिंसिपल यानी मेन रीज़न बनता है गांधी की नॉन वायलेंस को अपोज करने में और गांधी का जो रोल रहा है खिलाफत मूवमेंट में उसको लेकर Savarkar जो बाद की लाइफ में क्रिटिसाइज करते हैं, उसका बीज जो है इसी इवेंट में बीजा जा चुका था। और ये भी समझने की ज़रूरत है कि ये इवेंट्स को हम आइसोलेट करके नहीं देख सकते कि Savarkar खुद ही ये सारी चीज़ों को समझ रहे थे, कर रहे थे। नहीं, उस टाइम पर तिलक हिंदू रिवाइवलिज्म की जो मूवमेंट चल रही थी महाराष्ट्र में खास करके, जहाँ पर वो गणपति फेस्टिवल, शिवाजी फेस्टिवल को लॉन्च कर रहे थे हिंदूज़ को यूनाइट करने के लिए, और ये हिंदू रिवाइवलिज्म की जो मूवमेंट थी ये कहीं ना कहीं Savarkar को इफेक्ट कर रही थी उस टाइम पर। इसके साथ जो चापेकर ब्रदर का इंसिडेंट है वो भी Savarkar की मेंटल डेवलपमेंट को काफ़ी इफेक्ट करते हैं। उस इंसिडेंट को थोड़ा सा ब्रीफली हम समझ लेते हैं। 1896 में महाराष्ट्र में प्लेग फैलता है और इसको रोकने के लिए special plague officer Walter Charles Rand को नियुक्त किया जाता है और उन्हें स्पेशल प्लेग कमेटी जो 1897 में बनती है उस टीम का पार्ट बनाकर पूना भेजा जाता है। किसी भी तरह से इस बीमारी को, प्लेग को रोकना जरूरी था, क्योंकि प्लेग जो है ब्रिटिश की कमर्शियल एक्टिविटीज़ में किसी तरह की बाधाएं बन रहा था और जो दूसरी यूरोपियन कंट्रीज़ थी वो इंडियन टेरिटरी से जो भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होकर आ रहे थे, जो भी गुड्स थे, उनको लेने से मना कर रही थी। और ये लोगों के लिए ज़रूरी हो गया था कि लोग अगर प्लेग से किसी की डेथ होती है, जहाँ पर उन्हें प्लेग कहीं दिखाई देता है, तो गवर्नमेंट को रिपोर्ट करें। प्लेग की बीमारी को रोकने के लिए जो रैंड ऑफिशियल नियुक्त किए गए थे वो घर घर जाकर प्लेग पेशेंट्स को सर्च कर रहे थे और इस सर्च में वो किसी भी तरह के धार्मिक स्थानों को भी रिस्पेक्ट नहीं दे रहे थे।
वो बूढ़ों के साथ और औरतों के साथ बदसलूकी भी कर रहे थे। और चापेकर ब्रदर इसी चीज़ को देखते हुए वाल्टर रैंड क्या कत्ल कर देते हैं 1987 में। और इन दो भाइयों के नाम थे दामोदर हरि चापेकर और बाल कृष्ण हरि चापेकर, जिनको बाद में 1898 में एग्जीक्यूट कर दिया गया था। और Savarkar जब इस इंसिडेंट के बारे में न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि चापेकर ब्रदर को फांसी दे दी गई है, वो कई रातों तक सो नहीं पाते हैं। और बाद में अपने घर में जो अष्टभुज भवानी की मूर्ति रखी होती है वहाँ पर जाकर वो एक कसम लेते हैं और वो कसम लेते हैं कि मैं अपनी आखिरी सांस तक दुश्मन के साथ लड़ता रहूँगा। साल 1900 में Savarkar मित्र मेला सोसाइटी फाउंड करते हैं। ये एक सीक्रेट रेवोल्यूशनरी सोसाइटी थी। ये हर वीकेंड में मिला करती थी और इनकी मीटिंग्स में आर्म्ड रेवोल्यूशन को लेकर, पॉलिटिकल फ्रीडम को लेकर बातें की जाती थी। Savarkar कांग्रेस और गोखले की पॉलिटिक्स में विश्वास नहीं रखते थे और ना ही उन्हें फेथ था जो तिलक इनिशिएटिव ले रहे थे, जैसे तिलक गणपति फेस्टिवल, शिवाजी फेस्टिवल से हिंदू कम्युनिटी को यूनाइट कर रहे थे। लेकिन Savarkar मानते थे कि संपूर्ण आज़ादी के लिए, कंप्लीट लिबरेशन के लिए ये सब कुछ इनफ नहीं था जो कांग्रेस कर रहे थे, जो गोखले कर रहे थे, जहाँ फिर तिलक कर रहे थे। कुछ समय के डाउट के बाद कि एक रेवोल्यूशन को शादी करनी चाहिए या नहीं, 1901 में Savarkar यमुना से शादी कर लेते हैं। 1901 में वो अपनी 10वीं कक्षा का एग्ज़ाम पास करते हैं। इन्हीं दिनों में, स्कूल के दिनों में वो काफ़ी हिस्टोरिकल बुक्स को पढ़ना पसंद करते थे, खास करके इंटरनेशनल हिस्ट्रीज़ को पढ़ते थे। पास्ट किंगडम्स की जो अंपायर से साम्राज्य है वो कैसे बनते थे, कैसे डिक्लाइन होते थे, उनके बारे में पढ़ते थे। और इसके साथ वो अमेरिका और यूरोप के जो रेवोल्यूशनरी थे, क्रांतिकारी थे, उनकी बायोग्राफीज़ को पढ़ने में काफ़ी दिलचस्पी दिखाते थे। Savarkar खास करके जो इटालियन रेवोल्यूशनरी थे, मैज़िनी और गारिबाल्दी, उनके लाइफ को लेकर काफ़ी इंस्पायर होते हैं। Savarkar 1902 में पुणे के फेरुगसन कॉलेज में एडमिशन लेते हैं और वहाँ पर वो अपनी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू रखते हैं। 1904 में वो अपने मित्र मेला सोसाइटी का नाम बदलकर अभिनव भारत रखते हैं, जिसका मतलब होता है यंग इंडिया सोसाइटी। ये टाइटल इंस्पायर हुआ था माजनी के यंग इटली से। अभिनव भारत एक ऐसी सोसाइटी थी जो टोटल और कंप्लीट फ्रीडम की बात करती थी और ये फ्रीडम जो है वो आर्म्ड रेवोल्यूशन से लेकर आना चाहती थी, क्योंकि वो मानते थे कि आर्म्ड रेवोल्यूशन के बिना कंप्लीट फ्रीडम कभी भी मिल नहीं सकती है। Savarkar अपनी स्पीचेस में, खास करके जब अभिनव भारत सोसाइटी की मीटिंग्स होती थी, उन मीटिंग्स में Savarkar अपने साथियों को ये क्लैरिफाई करते थे कि अंग्रेज़ों को हमें नफरत करने की ज़रूरत नहीं है, वो तब तक हमारे दुश्मन हैं जब तक उन्होंने हमारी टेरिटरी को इलीगली तरीके से कैप्चर कर रखा है, जब तक हम उनके गुलाम हैं।
और एक बार हम आज़ाद हो गए तो तब उसके बाद हम उनके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे और वो हमारे एक फेलो ह्यूमन ही माने जाएंगे। तो Savarkar ऐसी सोच भी जो है ब्रिटिशर के लिए रखते थे, ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखना है। 1905 में जब बंगाल का पार्टीशन होता है तो Savarkar फॉरेन गुड्स की बॉनफायर में पार्टिसिपेट करते हैं। अपने रेडिकल व्यूज़ होने की वजह से और इस तरह की एक्टिविटीज़ करने की वजह से Savarkar को उनके कॉलेज से निकाल दिया जाता है। Savarkar एक पहले भारतीय बनते हैं, एक पहले इंडियन जिनको रेडिकल व्यूज़ की वजह से कॉलेज से बाहर निकाला जाता है। तिलक इस बात को लेकर चुप नहीं बैठते, वो कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन के अगेंस्ट अपनी न्यूज़पेपर केसरी में इस एक्शन के अगेंस्ट लिखते हैं और Savarkar की फर्दर स्टडी के लिए वो श्यामजी कृष्ण वर्मा को लिखते हैं। श्यामजी कृष्ण वर्मा जिन्होंने इंडियन हाउस लंदन में इस्टेब्लिश किया था, वो वहाँ पर स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए स्कॉलरशिप देते थे। Savarkar ने इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया और उनकी स्कॉलरशिप को एक्सेप्ट किया जाता है श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा। इसलिए वो 1906 में इंग्लैंड में पढ़ने चले जाते हैं, अपने बीवी और बच्चे पीछे छोड़कर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली Savarkar को ये नहीं पता था कि वो दोबारा कभी अपने लड़के को नहीं मिल पाएंगे, क्योंकि वो जब लंदन में पढ़ाई कर रहे होते हैं तो उनके पीछे ही 1909 में स्मॉल पॉक्स की वजह से उसकी डेथ हो जाती है। Savarkar जैसे ही लंदन पहुंचते हैं तो वो एंटी कॉलोनियल एक्टिविटीज़ में रेवोल्यूशनरी ग्रुप्स को ज्वाइन कर लेते हैं ताकि वो किसी तरह से इंडिया को लिबरेट करा सके आर्म्ड रिबेलियन की सहायता से। Savarkar लंदन में भी अभिनव भारत सोसाइटी को इस्टेब्लिश करते हैं। हमारे लिए ये जानना भी ज़रूरी है कि अभिनव भारत सोसाइटी में जब किसी मेंबर को रिक्रूट किया जाता था तो उसे किस तरह की शपथ ली जाती थी। तो वो शपथ कुछ इस तरह से ली जाती थी और जो वो शपथ लेते थे उसकी रफली ट्रांसलेशन हिंदी में कुछ इस तरह से बनती है कि मैं सच्ची निष्ठा से ये कसम लेता हूँ कि मैं अपनी पूरी ताकत के साथ आज़ादी के लिए लड़ूंगा। मैं ये मानता हूँ कि स्वराज्य तब तक नहीं मिल सकता जब तक बिना थके खून की लड़ाई नहीं लड़ी जाती विदेशियों से, और इसी लक्ष्य के साथ मैं अभिनव भारत को ज्वाइन करता हूँ जो पूरे हिंदुस्तान की एक क्रांतिकारी सोसाइटी है। Savarkar ये मानते थे कि उनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी मेन जो जिम्मेवारी है एबीएस सोसाइटी का मेंबर होने के नाते वो ये है कि वो हिस्ट्रीज़ को, इतिहास को रचें, इतिहास को प्रोड्यूस करें, इतिहास को लिखें। इसलिए उन्होंने लंदन जाते ही छः महीने के अंदर अंदर मैज़िनी की बायोग्राफी मराठी में लिख दी थी और इसी के साथ 1857 के विद्रोह को लेकर 1907 में 50वीं शताब्दी सेलिब्रेट की जाती है लंदन में, और ये की जाती है रॉयल एल्बर्ट हॉल में। अगर हम उस शताब्दी की पिक्चर देखें आर्काइवल सोर्सेस थे, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने बड़े लेवल पर वो सेलिब्रेशन की जा रही थी। Savarkar ने इस चीज़ को महसूस किया है, 1857 का विद्रोह जो सफल नहीं हो पाया है उसको कितने बड़े लेवल पर सेलिब्रेट किया जा रहा है। इसीलिए Savarkar ने आगे के दो सालों के लिए इसी काम पर 1857 के विद्रोह पर बहुत सारा काम किया, बहुत सारी बुक्स और हिस्ट्रीज़ को पढ़ा। Savarkar ने इस चीज़ के लिए 1857 के इवेंट्स को बहुत डेप्थ में रिसर्च किया और यहाँ तक कि जानकी बाखले लिखते हैं कि उन्होंने जितनी भी 1857 पर किताबें लिखी गई थी, खासकर मेल्सन अलेक्जेंडर के द्वारा जो सिक्स वॉल्यूम्स बुक थी, उनको भी सारी की सारी पढ़ लिया था। इसके अलावा हेनरी मैड, मिडोस टेलर और जॉर्ज ट्रेवलियन की लिखी हुई बुक्स को भी उन्होंने पढ़ लिया था। यानी इतनी डिटेल में 1857 की वो हिस्ट्री लिख पढ़ते हैं और इसके बाद वो अपनी बुक के साथ सामने आते हैं, जिस बुक का वो नाम देते हैं the Indian war of independence 1857। ये सबसे पहले वो मराठी में पब्लिश करते हैं। 1857 में वो इस बात को अजर्ट करते हैं, बताते हैं कि जिस तरह से अंग्रेज़ों ने हिस्ट्री को लिखा है कि ये एक सिर्फ सैनिक विद्रोह था, ये एक स्पोई म्यूटनी थी, ये कोई स्पोई म्यूटनी नहीं थी, ये कोई टेम्परेरी एक्सीडेंटल विद्रोह नहीं था जिस तरह से कॉलोनियल हिस्टोरियन लिखा है। Savarkar कहते थे इसमें हिस्टोरियन ने जो रेवोल्यूशन की, क्रांति की रियल स्पिरिट थी उसको इग्नोर किया है। और Savarkar ही सबसे पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने कहा ये कोई स्पोई म्यूटनी नहीं था, ये इंडियन वार ऑफ इंडिपेंडेंस था। इस तरह हिस्ट्री को रीराइट करने की शुरुआत Savarkar ने सबसे पहले शुरू कर दी थी। जब इसके चैप्टर आफ्टर चैप्टर हम पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलता है कि Savarkar 1857 के इवेंट्स को कहते हैं कि ये एक ऐसा इवेंट था जहाँ पर हिंदू मुस्लिम की दुश्मनी को ख़त्म कर दिया था। ये एक ऐसा इवेंट था जिसकी वजह से हमें ये सीखना चाहिए कि इंडिया का फ्यूचर सिर्फ इसी बात में डिपेंड करता है कि हिंदू और मुस्लिम की यूनिटी जो है वो अनशेकेबल हो, यानी उसे ख़त्म ना किया जा सके। तो Savarkar की आपको ये भी बात का ध्यान रखना है कि 1857 की बुक में वो हिंदू मुस्लिम यूनिटी को प्रेस कर रहे हैं, प्रोत्साहन कर रहे हैं, जिसके बारे में हमें बहुत ही कम जानकारी दी जाती है। इस बुक को एबीएस के मेंबर इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। जब इस बुक को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है तो इसके ऑथर का नाम Savarkar नहीं लिखा जाता, रादर एन इंडियन नेशनलिस्ट लिखा जाता है। इस बुक को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके इंडिया भेजा जाता है।
इंडिया बुक पहुंच पाए इससे पहले ही अंग्रेज उस बुक को अगस्त 1909 में बैन कर देते हैं। यानी इस बुक से किसी न किसी तरह से अंग्रेजी साम्राज्य को खतरा था, इसलिए इसको बैन किया गया। और ये बुक बैन रहती है 1946 तक इंडिया में, और इसे दोबारा जो बैन लिफ्ट किया जाता है ये कांग्रेस की गवर्नमेंट, उस टाइम की बॉम्बे की कांग्रेस गवर्नमेंट इसके बैन को लिफ्ट करती है। हालांकि ये बुक चार दहाकों से इंडिया में बैन रही, लेकिन फिर भी यंगस्टर कहीं ना कहीं से इस बुक को प्राप्त कर लेते थे। और ये बात कितनी सच है ये यहाँ से पता चलता है जब एल के अडवाणी 10 मई 2007 में इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल लिखते हैं, और वो इस आर्टिकल में लिखते हैं कि उन्हें देशभक्ति के लिटरेचर को पढ़ने के बहुत शौकीन रखते थे। वो विनायक दामोदर Savarkar की 1857 की बुक का उन्हें पता चला कि कोई आदमी उसे बेच रहा है, तब उन्होंने इस बुक को खरीदा और उस टाइम पर उन्होंने 28 रुपए की ये किताब खरीदी थी। 28 रुपये उस ज़माने में एक बहुत बड़ी रकम थी जिसके बदले में उन्होंने ये किताब को खरीद कर पढ़ना चाहा था। तो यहाँ से सिद्ध होता है कि हाँ, यूथ में Savarkar की किताबें जो थी वो काफ़ी पॉपुलर थी। चाहे ये किताबें बैन हो जाती थी, लेकिन यूथ जो है इन किताबों को बड़ी दिलचस्पी से पढ़ा करते थे। 1909 में इंडिया हाउस के मेंबर्स ने, स्टूडेंट्स ने गन को चलाना सीखना शुरू किया और फरवरी 1909 में वो इन गन्स को स्मगल करना भी शुरू करते हैं इंडिया में एक कुक और अपने शेफ़ के थ्रू, जिसका नाम था चतुर्भुज आमीन। मार्च 1909 में जिस शेफ़ ने इन गन्स को स्मगल किया होता है वो एक खबर को लेकर वापस आते हैं और Savarkar को बताते हैं कि उनके बेटे की हालत बहुत नाजुक है, अगर टाइम पर उन्हें दवा दारू ना दिया गया तो उनकी डेथ भी हो सकती है, और अनफॉर्चुनेटली वही होता है। अब हम वो इवेंट्स को समझेंगे जिनकी वजह से Savarkar को जेल होती है, उनकी कन्विक्शन होती है। कोई एक इवेंट नहीं जुड़ा हुआ है उनकी इम्प्रिजनमेंट को लेकर, बहुत सारे ऐसे इवेंट्स जुड़े हैं उनकी इम्प्रिजनमेंट को लेकर, वो सबको हम डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले इवेंट जुड़ा हुआ है गणेश Savarkar को लेकर, जिन्हें बाबा राव कहते हैं। गणेश Savarkar को पुलिस के द्वारा अरेस्ट कर लिया जाता है और उन पे 121 और 124 ए के चार्जेस लगाए जाते हैं। संपत बताते हैं कि बाबा राव ने कहीं ना कहीं अपने किसी दोस्त को ये मेंशन किया था कि इंडिया में गन्स जो है स्मगल हो चुकी है और इसकी जो खबर है पुलिस को लग जाती है, इसीलिए गणेश Savarkar के अगेंस्ट अरेस्ट वारंट इशू किया जाता है। पुलिस और भी एविडेंस कलेक्ट करने शुरू कर देती है गणेश Savarkar के लिए, और वो जब 1909 सेकेंड मार्च को उनके घर को रेड करती है तो वहाँ पर उन्हें कुछ बम मैनुअल्स मिलते हैं, यानी बम कैसे बनाया जाता है उसके ब्लूप्रिंट उन्हें मिलते हैं, और भी इसके साथ कई रेवोल्यूशनरी लिटरेचर मिलते हैं, और इसके साथ बाबा राव की लिखी हुई अपनी पोइम्स जो उन्हें काफ़ी सेडिशियस लगती है, काफ़ी भड़काऊ लगती है, काफ़ी इन्फ्लामेटरी लगती है, वो भी उन्हें मिलती है।
बाबा राव को गिल्टी फाउंड किया जाता है सेडिशन के लॉ के अंडर और उन्हें काले पानी की सज़ा दी जाती है जिसे ट्रांसपोर्टेशन फॉर लाइफ कहते हैं, और इसके साथ ही उनकी सारी प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया जाता है। गणेश Savarkar को जेल ले जाने से पहले पब्लिकली उन्हें ह्यूमिलेट किया जाता है, नासिक की सड़कों पर उन्हें परेड किया जाता है, दौड़ाया जाता है हैंडकफ्स के साथ कैदियों के कपड़े पहनाकर। इसी के चलते हुए ग्रे इन के बार में Savarkar को एडमिट नहीं किया जाता, यानी उनके ब्रदर की इंसिडेंट की वजह से Savarkar की नेगेटिव पब्लिसिटी होती है लंदन में और इसकी वजह से उन्हें बार में अपनी लॉ की प्रैक्टिस करने से मना कर दिया जाता है। सिर्फ गणेश Savarkar के इंसिडेंट को लेकर नहीं, sir William Hutt Curzon Wyllie ने ग्रे इन को ये खबर दी थी कि Savarkar कुछ सेडिशियस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, कुछ रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में लंदन में इन्वॉल्व है। तो इस खबर की वजह से भी ग्रे इन के बेंचेस ने Savarkar पर यह एक्शन लिया था। कर्जन वाइली इंडिया के सेक्रेटरी के असिस्टेंट थे, तो उनका मेन काम ये था लंदन में कि वो सेडिशियस एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करे, उन पे निगरानी रखें जो लोग लंदन में आते हैं और सेडिशियस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व लेते हैं। 1909 में नेशनल इंडियन एसोसिएशन एक पार्टी रखती है जिसमें इंडियंस और ब्रिटिश की इंटरेक्शन को एनकरेज किया जाता है और इसी पार्टी में कर्जन वाइली भी मौजूद थे। कर्जन वाइली के बारे में कहा जाता है कि ये इंडियन स्टूडेंट्स के साथ बहुत जल्दी दोस्ती बना लेते थे ताकि उनसे किसी तरह की इंफॉर्मेशन निकलवा सके सेडिशियस एक्टिविटीज़ को लेकर, देशद्रोही की एक्टिविटीज़ को लेकर। और ये बात इंडियन स्टूडेंट्स को पता थी। उस इंडियन स्टूडेंट्स में मदन लाल ढींगड़ा भी थे जो इस पार्टी में आते हैं और कर्जन वाइली को 4 गोलियों से मार गिराते हैं। ढींगड़ा को उसी टाइम पर अरेस्ट भी कर लिया जाता है। इस तरह से वो इंडिया के फर्स्ट रेवोल्यूशनरी बनते हैं, पहले क्रांतिकारी जो विदेशी धरती पर, फॉरेन सॉइल पर किसी ब्रिटिश ऑफिशियल को मार गिराते हैं। मदन लाल ढींगड़ा का उन रेवोल्यूशनरी में नाम इतिहास में लिखा जाता है। और कर्जन वाइली के असैसिनेशन के एक दिन पहले ही Savarkar ढींगड़ा को मिलते हैं और जब वो ढींगड़ा को वहाँ से अलविदा कह रहे होते हैं, उसके साथ वो कहते हैं कि अगर तुम इस मिशन में कामयाब नहीं हो पाए तो मुझे अपना चेहरा मत दिखाना। तो यानी इसके पीछे कहीं ना कहीं Savarkar ने ढींगड़ा को कन्विंस किया था इस असैसिनेशन के, इस असैसिनेशन को अंजाम पहुंचाने के लिए कहीं ना कहीं इसका मतलब Savarkar ने ढींगड़ा को कन्विंस किया था। इसके साथ हमें ये भी चीज़ देखनी ज़रूरी है, परमिंदर सिंह अपने रिसर्च आर्टिकल में trial and martyrdom of Dhingra, reaction of press, उसमें लिखते हैं कि Savarkar पर भी ढींगड़ा के साथ साथ मीडिया ट्रायल शुरू हो गया था। मीडिया ट्रायल यानी 100 साल पहले भी होता था, जब उन्होंने Savarkar को ये कहा था कि Savarkar ही इसके पीछे the main brain behind the blood है, यानी इस खून के पीछे जिसका दिमाग चल रहा है वो Savarkar का चल रहा है। यानी Savarkar पर ये आरोप मीडिया ने लगाने शुरू कर दिए थे, जबकि ये काम जूरी का था, ये काम जजेस का था, ये काम कोर्ट का था, ये काम लॉ का था, जो उस टाइम पर मीडिया कर रही थी। और इसी ट्रायल के दौरान जब उन्हें फांसी की सज़ा सुनाई जाती है तो टिंगड़ा एक हिस्टोरिकल स्टेटमेंट देते हैं। वो कहते हैं कि मेरी भगवान से यही प्रार्थना है कि मैं इसी धरती, इसी माँ के लिए बार बार जन्म लूँ और इसी के लिए मैं बार बार मरना पसंद करूँगा, जब तक कि मैं इसको आज़ाद नहीं करवा लेता, जब तक कि ये फ्री नहीं हो जाती इंसानियत के लिए और for the glory of the God. Dhingra को एग्जीक्यूट कर दिया जाता है 17 अगस्त 1909 में। लेकिन ये बड़ी ही दुर्भाग्य की बात है कि टिंगड़ा की फैमिली ने अपने बेटे को डिसऑन कर दिया इस इंसिडेंट के बाद, और उसके फादर लॉर्ड मॉर्ले को लिखते हैं कि मुझे शर्म आती है इसे अपना बेटा कहते हुए। यहाँ तक कि आज भी टिंगड़ा की फैमिली अगर टिंगड़ा को लेकर किसी तरह के शहीदी समारोह हो रहे हैं वहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं करती, वहाँ पर उस इवेंट्स को अटेंड नहीं करते। यानी आज भी टिंगड़ा की फैमिली ने उन्हें डिसऑन कर रखा है। टिंगड़ा के एपिसोड के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट जो वहाँ के इंडियन स्टूडेंट्स पर बहुत स्ट्रिक्ट निगरानी रखने लगती है और यहाँ तक कि इंडिया हाउस को भी कुछ दिनों के बाद बंद कर दिया जाता है। और इसी के साथ इंडिया में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आते हैं। इस रिफॉर्म्स की वजह से कई सारे वायलेंट और रेवोल्यूशनरी मूवमेंट इंडिया में शुरू हो जाती है। अभिनव भारत सोसाइटी के मेंबर जो है वाइसरॉय मिंटो पर बम गिराने की कोशिश करते हैं, हालांकि वाइसरॉय बच जाते हैं। इस घटना में मोहनलाल पांड्या को अरेस्ट किया जाता है, जो Savarkar के छोटे भाई नारायण राव Savarkar के दोस्त थे, और इसके साथ नारायण राव Savarkar को भी अरेस्ट कर लिया जाता है शक के बिहाफ पर। इसके बाद आता है फेमस नासिक मर्डर केस, जिसे बाद में नासिक कंस्पिरेसी का नाम दिया जाता है। इस मर्डर केस में अनंतराव लक्ष्मण कान्हरे, एएमटी जैक्सन, जो तब के नासिक के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे, उन्हें मार गिराते हैं। एएमटी जैक्सन वो ऑफिशियल थे जिन्होंने बाबूराव Savarkar को अरेस्ट करने में पूरी जान लगा दी थी। यहाँ तक कि जब वो गणेश Savarkar को यानी बाबाराव Savarkar को नासिक की गलियों में परेड किया जाता है तो वो भी एएमटी जैक्सन के कहने पर ही कराया जाता है। और इस सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं अनंत राव लक्ष्मण कान्हरे, जो इसके बदले में एएमटी जैक्सन को मार गिराते हैं। इनके साथ गोपाल कार्वे और देश पांडे को भी अरेस्ट कर लिया जाता है और इन तीनों को 29 मार्च 1910 को फांसी की सज़ा दे दी जाती है। Savarkar क्योंकि इंडिया हाउस को ब्रिटिशर ने बंद कर दिया था तो इसकी वजह से उन्हें वहाँ पर रहने के लिए कोई ठिकाना नहीं मिलता है, क्योंकि ब्रिटिशर के जासूस उनके पीछे लगे हुए थे। इसकी वजह से वो पेरिस मूव कर जाते हैं और जब वो पेरिस आते हैं उन्हें ये न्यूज़ मिलती है कि जैक्सन के मर्डर को लेकर नासिक में कान्हारे, कार्वे और देशपांडे का कत्ल कर दिया गया और इस न्यूज़ को सुनकर वो काफ़ी दहल जाते हैं। Savarkar लंदन वापस आना चाहते हैं। इसके बाद वो चाहते हैं कि मैं लंदन वापस आऊं और अपनी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू रखूं, ये जानते हुए भी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट इस केस को इन्वेस्टिगेट कर रही है, यानी नासिक मर्डर के केस को इन्वेस्टिगेट कर रही है और स्लोली स्लोली इस इन्वेस्टिगेशन में वो Savarkar तक भी पहुंच जाएगी और Savarkar को भी अरेस्ट कर लेगी। क्योंकि ब्रिटिशर के पास कोई एविडेंस नहीं था Savarkar को अरेस्ट करने के लिए फ़िलहाल, इसलिए उन्होंने Savarkar के अगेंस्ट एविडेंस कलेक्ट करने शुरू कर दिए। तो सबसे पहले वो क्या करते हैं एविडेंस को कलेक्ट करने के लिए, वो Savarkar और उनके बड़े भाई यानी गणेश Savarkar की एक्टिविटीज़ में एक कनेक्शन इस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं। उस कनेक्शन में वो ये प्रूव करना चाहते हैं कि Savarkar के बड़े भाई यानी गणेश Savarkar के घर पर जो बम्ब मैनुअल मिले थे, जो वॉयलेंट ऐसे मिले थे, उनका कनेक्शन किसी ना किसी तरह से Savarkar के साथ है और कुछ ऐसे पोइम्स और लिटरेचर मिला है जिसको Savarkar ने ही लिखा है। तो इसके लिए वो टेलीग्राम भी जो है उसको भी इन्वेस्टिगेशन करते हैं, यानी 13 दिसंबर 1909 से लेकर 13 जनवरी 1910 के टेलीग्राम को भी स्क्रूटिनाइज किया जाता है, इन्वेस्टिगेट किया जाता है। इसके साथ Savarkar ने 4 साल पहले जो पूना और नासिक में स्पीचेस दी थी उनको भी स्क्रूटिनाइज किया जाता है। और ये सारे एविडेंस के बिहाफ पर Savarkar पर एक केस बनाया जाता है under the fugitive offenders act 1881 में कि Savarkar एक भगोड़े हैं, ठीक है, जिन पे सेडिशियस एक्टिविटीज़ का चार्ज है और Savarkar जो है लंदन से भागकर पेरिस चले गए हैं। लेकिन देखा जाए तो ये जो फ्यूजिटिव के चार्जेस, भगोड़े होने के चार्जेस Savarkar पर लगाए गए थे, ये झूठे थे। कैसे? क्योंकि जब Savarkar इंग्लैंड आए थे लॉ की स्टडी करने के लिए तो तब वो भगोड़े नहीं थे, वो एक बोनाफाइड स्टूडेंट थे जो इंग्लैंड में स्टडी करने आए थे। और दूसरी बात यह है कि Savarkar पर किसी तरह के भी कोई क्रिमिनल चार्जेस नहीं थे जब वो इंग्लैंड स्टडी करने के लिए आए थे, और वो जब लंदन से पेरिस मूव भी किए हैं तो वो किसी तरह से अरेस्ट से बच नहीं रहे थे, वो तो जस्ट ऐसे ही मूव कर गए। इसके लिए ब्रिटिशर के पास कोई भी एविडेंस नहीं थे। इसीलिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ये अच्छी तरह से जानती थी कि Savarkar पर चार्जेस प्रूव नहीं किए जा सकते। वो ये जानते थे कि एक फ्यूजिटिव चार्जेस अगर प्रूव नहीं किए गए तो एक सेडिशियस चार्जेस ही है जो कोर्ट में प्रूव किए जा सकते हैं, जिसकी वजह से Savarkar को अरेस्ट किया जा सकता है। तो इसलिए उन्होंने ये भी चाहते थे कि ये सेडिशियस के चार्जेस जो हैं अगर लगाए जाएं तो इंडियन कोर्ट में जाकर उनका ट्रायल किया जाए, इंडियन कोर्ट में उन्हें किसी तरह से सज़ा सुनाई जाए। क्यों? क्योंकि बाखले हमें बताती है, जानकी बाखले, जिन्होंने रिसर्च पेपर लिखा है Savarkar की सेडिशियस एक्टिविटीज़ में, वो बताते हैं कि इंग्लैंड में सेडिशन लॉ के मायने कुछ और थे और इंडिया में सेडिशन लॉ के मायने कुछ और थे। इंडिया में सेडिशन लॉ काफ़ी स्ट्रिक्ट था, काफ़ी स्ट्रॉन्ग था। इंग्लैंड में सेडिशन लॉ को लेकर कोई बड़ी सज़ा Savarkar को नहीं मिल सकती थी, तो इसीलिए Savarkar को इंडिया लेकर आया गया और इंडिया को जो India criminal law amendment act है 1908, उसके तहत Savarkar का ट्रायल शुरू किया जाता है। मैं बता दूं कि इस लॉ के अकॉर्डिंगली किसी भी तरह की कोई ज्यूरी या किसी भी तरह की अपील करने के राइट नहीं थे अक्यूज्ड को, इसीलिए Savarkar को इस लॉ के अंदर, इस लॉ के तहत जो है कार्रवाई शुरू की जाती है। इसके साथ ही एक इंटरनेशनल केस जो Savarkar रचते हैं, जिसको Savarkar केस कहते हैं, उसकी डिटेल भी जानना बहुत ज़रूरी है। जब उन्हें इंडिया फ्रांस के रूट से लेकर आया जा रहा था और जुलाई 1910 में उनकी जो शिप है वो मक्सली डॉक पे खड़ी की जाती है। यहाँ पर Savarkar जो है 12 इंच के डायामीटर के जो बाथरूम में पोर्ट होल था वहाँ से जंप कर जाते हैं। ये फेमस हिस्टोरिकल जंप मानी जाती है। जब तक पुलिस को उनकी इस जंप के बारे में पता लगता है तब तक तैरते तैरते Savarkar जो है फ्रेंच टेरिटरी तक पहुंच जाते हैं, लेकिन फिर भी किसी तरह ब्रिटिश पुलिस जो है उन्हें वापस ले आती है। फ्रेंच न्यूज़पेपर में इस इंसिडेंट को पब्लिश किया जाता है और काफ़ी मीडिया कवरेज इस इंसिडेंट को मिलती है, क्योंकि Savarkar के साथी जो फ्रांस में थे, पेरिस में थे, वो इस इंसिडेंट को बड़े न्यूज़पेपर में पब्लिश कराते हैं, प्रेशराइज करते हैं मीडिया के थ्रू गवर्नमेंट को। और फ्रेंच न्यूज़पेपर में इसे फ्रेंच सॉवरेनिटी को लेकर इंसल्ट समझा गया, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंगली वो ये मान रहे थे कि अगर कोई पॉलिटिकल प्रिजनर फ्रेंच टेरिटरी को पहुंच गया था, अगर वो फ्रेंच सॉइल में कदम रख चुका था, तो ब्रिटिश ऑफिशियल उसे वापस नहीं लेकर जा सकते थे। ये अब फ्रेंच गवर्नमेंट देखेगी कि उस प्रिजनर का क्या करना है। और इसी चीज़ को लेकर यूरोप में जो भी Savarkar के सोशलिस्ट, लिबरल्स और ख़ास करके फ्रांस में दोस्त थे, उन्होंने इस इश्यूज़ को मीडिया में उठाया। यहाँ से ये पता चलता है कि और भी जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे, जो सोशलिस्ट या लिबरल्स थे, वो Savarkar के कितने नज़दीक थे, वो Savarkar के कितने साथ थे। फाइनली ये केस जाता है द हेग नीदरलैंड की परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में कि ये प्रिजनर फ्रांस के पास जाना चाहिए या ब्रिटिशर के पास जाना चाहिए। और ये कोर्ट जो है फरवरी 24 1911 में जजमेंट सुनाती है और उस जजमेंट में ये कहा जाता है कि Savarkar जो है वो ब्रिटेन को मिलना चाहिए, यानी फ्रांस जो है केस हार जाता है।
लेकिन जब तक कि ये केस की सुनवाई आती, इंडिया में ऑलरेडी ट्रायल्स शुरू हो चुके थे। Savarkar पर ऑलरेडी कोर्ट की कार्रवाई शुरू हो चुकी थी और इस कार्रवाई में सितंबर 1910 में बॉम्बे के स्पेशल ट्रिब्यूनल ने अपनी कार्रवाई शुरू कर दी थी। इस कार्रवाई में याद रखना, जैसे कि मैंने बताया, किसी तरह की कोई ज्यूरी नहीं थी, किसी तरह की अक्यूज्ड को अपील करने का राइट नहीं था। तीन तरह के ऑफेंस इस कार्रवाई में देखे गए, एक नासिक मर्डर केस, एक नासिक कॉन्स्पिरेंसी केस और एक abetment of murder and sedition case. और नासिक मर्डर केस में कान्हरे, कार्वे और देशपांडे को तीनों को ही फांसी दे दी गई थी 1910 में। तो अब बचे थे नासिक कॉन्स्पिरेसी केस और abetment of murder and sedition case. Nashik conspiracy case में कुल मिलाकर 38 और भी अक्यूज थे जिनका Savarkar के साथ ट्रायल किया जा रहा था। यह ट्रायल चलता है टोटल 69 डेज़ के लिए और कोर्ट 23 दिसंबर 1910 में इस केस को लेकर अपनी वर्डिक्ट सुनाती है। इस वर्डिक्ट में, इस ट्रायल में सबसे ज़्यादा जो सख्त सज़ा दी जाती है वो सिर्फ Savarkar को दी जाती है, यानी बाकी जो 38 अदर को अक्यूज थे उनको वो सज़ा नहीं मिलती जो Savarkar को मिलती है। तो Savarkar को कौन सी सज़ा मिलती है? Savarkar को आर्म डिस्ट्रीब्यूशन करने की वजह से, कुछ ऐसे मटेरियल को प्रिंट करने की वजह से जिससे वजह से अंग्रेजी हुकूमत को लगता था कि ये हमारे अगेंस्ट एक वार है, और कुछ बम मैनुअल्स जो गणेश Savarkar के घर से मिले थे उनका जो ऑथर है, उनका जो राइटर है, वो Savarkar ही पाए जाते हैं। इसकी वजह से Savarkar को सेक्शन 121 एंड 121 ए के तहत आईपीसी पैनल के ट्रांसपोर्टेशन ऑफ लाइफ की सज़ा सुनाई जाती है, जिसको इंडिया में काले पानी की सज़ा कहा जाता था और ये अंडमान सेलुलर जेल में उस व्यक्ति को लेना पड़ता था और ये सज़ा लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा थी। सेकंड ट्रायल फिर शुरू होता है जिसे abetment of murder and sedition का नाम दिया जाता है उस केस को। इसमें भी वही सेम ट्रिब्यूनल 23 जनवरी 1911 को दोबारा उस केस को शुरू किया जाता है और इस केस में सारे पुराने चार्जेस को देखते हुए और नए चार्जेस के साथ ये कंक्लूड किया जाता है कि Savarkar ने जो ब्राउनिंग पिस्टल इंडिया में भेजे थे, जो मैंने बात बताई थी कि एक शेफ़ के ज़रिए इन्होंने स्मगल किए थे ये पिस्टल्स, उस पिस्टल में से एक पिस्टल का इस्तेमाल कान्हरे ने जैक्सन का मर्डर करने के लिए भी किया था, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे ए एम टी जैक्सन, उनका मर्डर करने के लिए किया था। और जितनी भी Savarkar और बाबा राव की एक्टिविटीज़ है मित्र मेला से लेकर जब उन्होंने अभिनव भारत सोसाइटी बनाई, वो एक्टिविटीज़ को एज ए रिबेलियन देखा गया, यानी अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह करने की एक्टिविटीज़ को देखा गया। और Savarkar की जो पुरानी स्पीचेस थी, जो Savarkar ने लंदन जाने से पहले दी थी 1906 में पूना में और नासिक में, उनको सडिशियस देखा गया, यानी वो देशद्रोही की स्पीचेस मानी गई कि उसकी वजह से Savarkar पर सेडिशन के चार्जेस लगाए गए। और इसकी वजह से ये सारे चार्जेस प्रूव होते हैं और Savarkar को गिल्टी पाया जाता है कि जैक्सन के मर्डर में मदद करने में अबेटमेंट ऑफ मर्डर का हाथ Savarkar का था, और इसलिए उन्हें एक और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ लाइफ की सज़ा सुनाई जाती है। यानी पहले एक सज़ा सुना दी गई थी, अब एक और सज़ा सुनाई दी जाती है। और इस तरह से Savarkar पहले और आखिरी व्यक्ति बनते हैं जिनको डबल लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिलती है, वो भी काले पानी की सज़ा, यानी transportation of life double charges लगाए जाते हैं उन पे, यानी ट्रांसपोर्टेशन ऑफ लाइफ की डबल सज़ा उन्हें दी जाती है। एक क्वेश्चन जो डिस्कस किया जाना चाहिए वो ये है कि Savarkar किस तरह के रेवोल्यूशनरी थे। तो ये बात को जानने के लिए हम सबसे पहले जानेंगे जानकी बाखले ने अपने रिसर्च पेपर पर क्या लिखा है। उन्होंने ये लिखा है कि Savarkar जो भी लंदन में एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे वो एजुकेशनल और लिटरेरी एक्टिविटीज़ थे। Savarkar हिस्ट्री लिखते थे, कई सारी कविताएं लिखते थे, लेकिन हमारे पास ये कोई भी एविडेंस नहीं है कि Savarkar ने कभी खुद भी गन को चलाया था या नहीं। और इसी तरह विनायक चतुर्वेदी भी अपने रिसर्च पेपर में लिखते हैं कि चाहे Savarkar खुद को रेवोल्यूशनरी डिक्लेयर करते हैं, लेकिन Savarkar ने कभी किसी वेपन को नहीं चलाया, क्योंकि Savarkar सिर्फ हिस्ट्रीज लिखने में इंटरेस्टेड थे। इतिहास को लिखकर वो कॉलोनियल रूल को यानी अंग्रेजी हुकूमत को किसी तरह से ख़त्म करना चाहते थे। इसी तरह विक्रम संपत भी लिखते हैं कि Savarkar खुद अपनी लाइफ में हथियार चलाने से दूर रहे हैं, क्योंकि किसी भी रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन में एक इंटेलेक्चुअल स्ट्रेटजिस्ट और मास्टरमाइंड की ज़रूरत होती है, और वो रोल Savarkar प्ले कर रहे थे। और उस मास्टरमाइंड के बनाए हुए प्लान को जो इम्प्लीमेंट कर रहे थे वो आगे कुछ नौजवान जो है उस प्लान को इम्प्लीमेंट करने में पूरा करते हैं एज ए फुट सोल्जर। जब ये बायोग्राफी 1926 में पब्लिश की गई थी तो इसका टाइटल था लाइफ ऑफ बैरिस्टर Savarkar. 1939 में इसका एक रिवाइज्ड एडिशन पब्लिश किया जाता है इंदिरा प्रकाश के द्वारा। इंदिरा प्रकाश कौन थे? हिंदू महासभा के एक ऑफिशियल उस टाइम पर। और इन्होंने लाइफ ऑफ बैरिस्टर Savarkar की बुक को एक्सपैंड किया था, अपडेट किया था और दोबारा पब्लिश किया था। जब ये दोबारा बुक पब्लिश की जाती है अपडेशन के साथ रिवाइज एडिशन में, तो हिंदू महासभा के प्रेसिडेंट Savarkar ही थे। वीर Savarkar प्रकाशन इसी बुक के एडिशन को बिना किसी तरह के चेंज के 1987 में बॉम्बे में पब्लिश करती है। और अब बात आती है फिर चित्रगुप्त कौन थे।
देखो, रविंदर वर्मन 1987 के एडिशन के प्रीफेस में लिखते हैं, जो किताब के शुरुआती पेज होते हैं, वहाँ पर लिखते हैं कि राइटिंग्स को देखकर तो ऐसे ही लगता है कि चित्रगुप्त और कोई नहीं, Savarkar खुद थे। लेकिन बात यह है कि Savarkar ने अपनी पूरी लाइफ में कभी भी ये नहीं माना कि चित्रगुप्त वही थे, ना किसी को ये डिस्क्लोज किया कि चित्रगुप्त वही थे। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि विनायक चतुर्वेदी अपने रिसर्च पेपर में ये बताते हैं कि ट्वेंटी सेंचुरी में बहुत से ऐसे राइटर्स थे जो अपना नाम नहीं लिखते थे किसी किताब के नीचे, वो चित्रगुप्त का नाम यूज़ करते थे। तो चित्रगुप्त का नाम एक ऐसा था जो और राइटर भी यूज़ कर रहे थे, लेकिन हम इससे फिर भी श्योर नहीं हैं कि चित्रगुप्त Savarkar ही थे, क्योंकि इस बायोग्राफी में बहुत सारे एडजेक्टिव यूज़ किए गए हैं Savarkar की प्रेस के लिए, जैसे उसे बॉर्न हीरो कहा गया है, उनके पास अमेजिंग प्रेजेंस ऑफ माइंड था, indomitable courage, unconquered confidence, subtle genius, a born captain and an incomparable strategist थे। तो क्या Savarkar ये सारी बातें अपने बारे में खुद ही लिख रहे थे, वो खुद को प्रेस कर रहे थे? ये कहना मुश्किल है। ये एडजेक्टिव किसने लिखे? ये Savarkar ने लिखे, इंद्र प्रकाश ने लिखे जिन्होंने इस एडिशन को रिवाइज किया, या किसी और ने लिखे जिन्होंने Savarkar की लाइफ को पब्लिश किया चित्रगुप्त का नाम लेकर? इसका आंसर किसी के पास भी नहीं है, क्योंकि Savarkar ने अपनी ज़िंदगी में कभी भी इस बात को रिवील नहीं किया, किसी के साथ डिस्क्लोज नहीं किया। तो इसी के साथ इस वीडियो के हम एंड में आते हैं और इस वीडियो को आपका देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।